ये गाइस पाँच से दस मिनट में बनाएं ये बेसन के मोदक और लड्डू, जो कि हमने कुकर से बनाए हैं। बिल्कुल भी इनको हमने भूना नहीं है और बहुत कम घी में बनकर तैयार हुए हैं। इतने कम घी में बनकर आज तक आपको यूट्यूब पर तो किसी ने नहीं दिखाए होंगे। तो चलिए इतने टेस्टी और इतने यम्मी लड्डू और मोदक देखने के लिए हमारा हमारी पूरी वीडियो देखिए। तो चलिए बनाते हैं मोदक और लड्डू। एवरीवन, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आप सब जानते होंगे कि गणेश चतुर्थी आने वाली है और गणेश जी को मोदक बहुत पसंद है। तो आज हम बनाएंगे बेसन के मोदक। तो ये एक कटोरी हमारा बेसन, और जिस तरीके से हम बनाएंगे ना उस तरीके से आप लोगों ने पूरे यूट्यूब पर बेसन के मोदक नहीं देखे होंगे, ठीक है। तो ये देखिए, ये हमारा दूध है पाँच से छः स्पून, ये देखिए दिखाई देते हैं आपको, ठीक है। हमें दूध लेना है पाँच से छः स्पून। एक मिनट, ये देख सकते हैं पाँच से छः स्पून दूध है। अब इसमें हम घी भी ऐड करेंगे। ये देखिए गाइस, हमने इसमें घी ऐड किया एक स्पून, और इसमें हमें दो स्पून घी ऐड करना है, सिर्फ टू स्पून। ये देख सकते हैं, ये हमने टू स्पून घी ऐड किया है। आपका अगर पिघला हुआ मेल्टेड घी हो तो आप फोर स्पून कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये गर्म दूध में हम ऐड करेंगे जिससे कि हमारा घी अच्छे से इसमें पिघल जाए, मेल्ट हो जाए। ये देखिए गाइस मिक्स हो गया है। अगर आपका घी ना मिक्स हो रहा हो तो थोड़ा सा वार्म कर लें, तो कोई दिक्कत नहीं है। और अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, जिस हिसाब से ऐड होगा उसी हिसाब से हम ऐड करेंगे। देखिए पहले ऐसे ऐसे करके डालेंगे, थोड़ा थोड़ा सा करके, ठीक है। इस तरह से दूध और घी मिक्स करके, और अब इसको हम हाथ से मसल मसल कर मिलाएंगे। ये देखिएगा इस तरह से हम मिला लेंगे, ठीक है। इस तरह से नॉर्मल घर का जो बेसन होता है जो हम खाना बनाने में, तो उससे भी एकदम दानेदार बनेंगे हमारे मोदक और लड्डू। जो भी आप चीज बनाए इससे आप लड्डू भी बना सकते हैं इसी तरह से, और आप बना सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम ऐसे मसल मसल के अच्छे से मिलाएंगे। इसे समझ लीजिए एक तरह से कि मोयन लगाना कहते हैं, तो वो वही प्रोसेस हो रहा है, ठीक है, इस तरह से। तो चलिए ये देखिए लग चुका है अच्छे से, और ये बचा हुआ है, इसको भी हम फेंकेंगे नहीं, इसको भी हम इस्तेमाल में ले लेंगे, ठीक है। तो इसको रख देंगे आगे, इसी में अभी वो भी इस्तेमाल हो जाएगा। तो अगर जैसे ये देखिए हमने लिया था पाँच से छह स्पून, ठीक है, ये देखिए पाँच से छह स्पून लिया था, तो ये बच गया है, तो इसको साइड में रख देंगे। और आगे जब जरूरत पड़ेगी तो फिर मिला लेंगे। देखिए गाइस, इसमें ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है और बहुत अच्छे से करिएगा। देखिए इस तरह से करके अच्छे से हमें इसको मिलाना है जिससे कि इसके दाने क्रिएट हो जाएं, ठीक है। ये देखिए इस तरह से। और आज हम फ्राई नहीं करेंगे, बिना फ्राई करे आपको दिखाएंगे कि इतना अच्छे से बनेंगे और बिना फ्राई किए हुए, और बहुत बढ़िया खुशबू आएगी। तो ये देखिए ये देखिए गाइस, देख रहे होंगे कि किस तरह का कलर हो चुका है। तो चलिए आगे का प्रोसेस आपको दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, आटा छानने वाली छलनी होती है, उसको ले लेंगे और इस तरह से करके हमको इसको छानना है। ये देखिए इस तरह से ऐसे करके हम इसको छान लेंगे अच्छे से। ये देखिए गाइस, अगर छन नहीं रहा हो तो आप ऐसे ऐसे करके भी छान सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छे से दबा दबा के भी छान लें। ये देखिए गाइस, छन चुका है हमारा, तो इतने बढ़िया दानेदार निकला हुआ है। तो अब इसको अगला प्रोसेस करते हैं, जो कि आपने जी यूट्यूब पर बिल्कुल ऐसा प्रोसेस नहीं देखा होगा। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए गाइस, इस तरह का हम एक लोटा ले लेंगे जिसकी जो ये तरी है साइड का नीचे का पोर्शन वो थोड़ा हैवी बॉटम का होना चाहिए। तो आप सारा अपना ये जो ये बैटर है वो इसमें हम भर देंगे। तो देखिए कैसे भरते हैं। ये देखिए गाइस, इसमें हमने भर के रख लिया। इस तरह का ढक्कन आप ले लीजिए जो इस पर बिल्कुल सेट आ जाए, जिससे कि इसके अंदर पानी ना आ जाए, ठीक है। तो इसी तरह से करना है। ये देखिए गाइस, पानी हमने लिया है एक ग्लास, तो हम हाफ ग्लास डालेंगे इसमें अभी, ठीक है। और ये देखेंगे कि हमारा ये जो हम रखेंगे इसमें लोटा, वो हमारा उलट उलटे पलटे नहीं, ठीक है। जैसे कि एकदम जाएगा तो उसका ढक्कन नहीं है, आप ढक्कन वाला बर्तन लें तो ज्यादा बेटर है। तो ये हमारा नहीं पलट रहा है, तो इसमें हमने डाल दिया है, थोड़ा सा बचाया है, पौने एक गिलास पानी। और अब इसको हम बंद करेंगे अच्छे से, ये देखिए इस टाइप से। और बंद करने के बाद अब इसमें हम पाँच से छः विसल लगा लेंगे आराम से, ठीक है, पाँच से छः सीटियाँ। ये देखिए गाइस, हमने रख दिया है गैस पर। ये देखिए इसकी फ्लेम भी ऑन है। तो पाँच से छह पाँच से छह सीटियाँ लगाते हैं, फिर देखते हैं। देखिए गाइस, ये ट्रिक हमने पहली बार ट्राई करी है आप लोगों के सामने, तो ये एक तरह से समझ सकते हैं कि ये लाइव डेमो है, क्योंकि हमें भी नहीं पता है कि इसमें हम इतनी सीटियां लगाएंगे तो उसके बाद क्या नतीजा निकलेगा। तो चलिए देखते हैं। निकल चुकी है, तो अब हम इसको देखते हैं कि इसमें क्या हाल है इसका। तो ओपन किया है और आप लोग देख सकते हैं अभी भी गर्म है, भाप निकल रही है। ये देखिए, एक मिनट बाहर निकालते हैं इसको कपड़े से। ये देख सकते हैं इसका कलर गाइस कि हल्का सा कलर चेंज हुआ है। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है, बिल्कुल भी ये नहीं लग रहा है कि ये कच्चा है, ब्राउन हो चुका है। तो इतना टेस्टी ये बनेगा।
और अगर आपका विसल लगाते हैं, पाँच से छः लगा लेते हैं विसल, मगर थोड़ा सा लगता है कि कलर चेंज नहीं हुआ है, पक्का नहीं है हमारा, तो आप इसमें थोड़ा सा और बढ़ा दीजिए सीटियाँ बस। ये देखिए अब इसको पलट लेंगे, इसमें देख सकते हैं इसका कलर और टेक्सचर और सब बहुत प्यारा बना है। तो ये देखिए अब इसको ठंडा करेंगे। देखिए घंटों आपको बिल्कुल नहीं करने की तैयारी है कि घंटों भूनना पड़े आपको, कुछ भी नहीं। बस इसको अब एक बार हम छानेंगे जिससे कि ये जो गांठें हैं टूट जाएं बस, और इसके लड्डू बना के रख लेंगे। गाइस इसको पूरी तरह से ठंडा करेंगे, उसके बाद में हम एक चलनी से छान लेंगे इसको, आटे वाली चलनी से, ठीक है। देखिए गाइस अब ऐसे इसको ठंडा हो चुका है तो इसको हम छान लेंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत ठंडा भी नहीं करना है। ये देखिए गाइस छानते छानते सिर्फ थोड़ा सा इतना सा ये बचा है तो इसको अलग हटा देंगे, इसका कुछ और यूज कर लेंगे। अब देखिए गाइस एक कटोरी हमारी ये बेसन था और देखिए दानेदार कितना अच्छा सा दाना दिख रहा होगा आप लोगों को। और ये देखिए ये हमने चीनी ली हुई है एक कटोरी, तो ये पिसी चीनी है, आप बूरा लेना चाहें बूरा ले लें, बट इसको हम मिला लेंगे आपस में ही। ये देखिए गाइस हमने चीनी मिला ली अच्छे से है, और ये जो दूध और घी का मिश्रण रखा था उसको हम मिलाएंगे। देखिए इस दूध से बनाने से आप पाँच से छह दिन तक आराम से ये लड्डू रख के खा सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका लंबे समय तक लड्डू बने चले तो आप इसमें देसी घी मिलाएं, तो इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। इतना इसमें ऐड करेंगे कि हमारे लड्डू बन जाएं बस। ये देखिए गाइस अच्छे से लड्डू बन रहे हैं। तो बस इसी तरह से लड्डू बना के रखेंगे। पहले हम लड्डू बना के दिखाएंगे आपको, फिर हम मोदक बना के दिखाएंगे। ये देखिए गाइस फोर लड्डू हमने बना के दिखा दिए आपको। अब अब हम बनाते हैं मोदक, ठीक है। ये देखिए गाइस इस तरह से हमने राउंड में कर लिया है। और ऐसे ऐसे हल्का हल्का सा मोदक का शेप देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब हम अपने हथेलियों पर ऐसे करेंगे, ये देखिए इस तरह से, जैसे हमारे मोदक होते हैं बस उसी तरह से बनाएंगे। टॉप पार्ट पर हम ऐसे करेंगे और नीचे की तरफ हम फ्लैट करेंगे। ये देखिए तो बन गया मोदक। इस पर डिजाइन देने के लिए आप फॉग ले सकते हैं या टूथपिक ले सकते हैं, ठीक है। तो देखिए गाइस जिनके पास सांचे हैं तो वो आप सांचे से बनाएं, बहुत आराम से बनेंगे और बहुत अच्छे से बन जाएंगे। नहीं होता है ओवल शेप, उस तरह से किया। और उसके बाद अब हम इसको बॉटम पार्ट से ऐसे प्रेस करते हुए अच्छे से बना लेंगे।
इस तरह से। ये देखिए गाइस, बन गया। तो बस इसी तरह से बना के रखेंगे। ये देखिए गाइस, हमारे लड्डू और मोदक बनकर तैयार हैं। कोई भी कोई इनको देखकर, इनके कलर को देखकर कोई कह नहीं सकता बिल्कुल भी ये हमने अच्छे से भूना नहीं है। तो इतना अच्छी ट्रिक आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं होगी बेसन के मोदक और लड्डू बनाने के लिए। तो चलिए देख, अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो please like, subscribe and share. Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।